मित्रु जय मादादी आप देख रहे हैं धर्म सिक्षा धर्म सिक्षा में हरोज की तरह एक बाद फिर से मैं जिरूँ आज का संपून रासी फल लेकर ये संपून रासी फल मंगलवार यानि की 8 जून 2021 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संपथ 2018 जेष्ट मा कृष्ण पक्ष की त्रियुदसी देथी त्रियुदसी देथी आज दिन के 11 बच कर 17 मिर्टक रहने वाल है उसके बाद फिर चतुरदसी देथी अरंभ हो जाएगी नेचातर भड़नी रहने वाल है भड़नी नेचातर सुबा के 6 बच कर 16 मिर्टक रहेगा उसके बाद फिर क्रितिका नेचातर आरंभ हो जाएगा वरत्योहर में आज है मास सिब्रातरी का हुरत मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और विस्तार से जानना है एक-एक मौतों होगा हम जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है मौहाचा कर आप आज का पंचांग विस्तार पर विस्तार पर जान सकते है एक एक मुpremमि देबा जा सकते हैं आज के संपूर्णी वीडियो में हम जानने वाले हम बारी राशों का आज का या साथी hatte सुब को ju AGAindi साथ राएगा राश producción रांगब शुब defender अनरत अग्प एक निजर ड़ालते हैं आज के ग्रहों किस्तेति पर क्योंकि ग्रहों किस्तेति पर ही रासी फल निर्भड करता है। आज चंदरमा मेस राशी में बुद्र सूरि राहू, तीनों एक साथ वेस राशी में, शुक्रमिधुमराशी में बंगल्कर run才 केतु-वीश्ची, प्रधम अगर आप नोक्रिक करते है तो आपको अपने से बड़े अधिकारियों का स्योग प्राप्त होगा आज आप मधुर्बानी बोलिए मीठा बोलिए आपके सारे काम बनते रहेंगे आज किन आपको अपने पिता का भरपूर सहयोग भी प्राफ्त होगा आपका मनोबल भी बना रहेगा आज आपको सलाह दी जाती है कि अपनी भावनाओं पर नियंतन रखें किसी से भी दिल की ब बढ़ेगी बचत भी आपके आज बढ़ेगी आज आपको आई के नए सोद विक्सित करने में भी सफलता मिल सकती है नए वस्तर और आभूसन खहिदने की योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों के लिए आज कि थोड़ा नकारात्मक रहे सकता है आपको आला से और निंद्रा आ सकती है तो आला से और निंद्रा का त्याग कर इन दोनों पर विजय पाएं और अपना ध्यान अपने परहाई परी लगावें स्वास्ति की बातकर आज आपका स्वास्ति समाने रहेगा लेकिन अपने पिता के स्वास्ति का ध्यान रखें क्योंकि उनका स्वास्ति थोड़ डगमगा सकता है तो उनका ख्याल रखें प्रेम सुमन्त की बातकर पती पत्नी के बीच किसी प्रकार के गरत फैमी दूर हो सकती है, दाम पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा, आज की मसूर की डाल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबंग लाल देंग और आपके लिए आज का लखी नमर नौ रहेगा, बात में वरिश्टासी की वरिश्टासीम चत्रमा आज दूसरे स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुप आज किसी धार्मिक यातरा पर जाने की योग आपके बन सकते हैं, आपकी कोई महतोकांचा आज पूरी हो सकती है, आज कहीं आप अपने काड़ी में वैस रहेंगे, किसी फालतु के काम के का आपका समय वर्वाद हो सकता है, तो इस बात का ध्यान रखें, और अपना समय अपने काड़ी छेत में ही लगावें, आज आपके लिए इस्थिती अन्कूल बनी रहेंगी, आज आप अपने मन की करने के भी कोशिस करेंगे, व्यापार और धन की बातके, व्यापार में जो पलता की पापती होगी, फिर भी मेनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल ना रखें, स्वास्त की बातके किसी पुराने रोग से छुटकार मिल सकता है, स्वास्ति आपका अच्छा रहेगा, तो अपने स्वास्त का ध्यान जोड़ रखें, प्रेम समय की बातके आज सिम चद्रमा आठ टीसे स्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुब आज आपके आत्मिस्वास में बरहतरी होगी, ऑफिस के कुछ महत्पूर्ण कारिया आपको करने पड़ सकते हैं, आज अगर आप अच्छी योजना बना कर करीन महनत करेंगे, तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी, धरी रखें, दिन भर आपका, मन खुच रहेगा, संतान के तरफ से कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है, आज अगर घर में कोई धार में कारी करेंगे, तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, व्यापार और धनकी बात कित आई के सोतां में बढ़ोतरी हो आज के अच्छा रहेगा, उनको सफलता भी मिलेगी, स्वास्ती की बात के तो स्वास्त की दिश्टी से आज के बढ़िया रहने वाला है, आपने स्वास्त का ध्यान रखें, प्रेम समत की बात के तो अपने जीवन साथी को भापनात्मक तोर पर ख्याल रखें आज, आज जीवन साथ ही ज़्यादा भाव उख हो सकते हैं आज की डोहे के बतन में खाना पकाएंगे खाना खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब लगोरेंज करग और आपके लिए आज का लखी नमर छे रहेगा बात के एक करकरासी की करकरासीम चंद्रमा आज चोथे स्थानव विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपके सोचे वे काड़ी पूरे हो सकते हैं साथ ही आपके कोई परिजयन आज आपसे नराज हो सकते हैं आज वाहन साबधानी पूरवक चलाएं दुरुगटना हो सकती है आज आपकी भाबनाएं आप पर हावी हो सकती है जिससे आपके बने वे काम भिगर सकते हैं तो अपनी भाबनाओं को नियनतन में रखे नए वाहन खेड़ने का मन आपको हो सकता है मकान भूमी का सुख भी मिल सकता है जो आतक खेलकूट से समग्ध रखते हैं उन्हें सफलता मिल सकती है महला जातकों के लिए आज उन्नती का अच्छा अवसर भी बनेगा व्यापार और धन की बातकेद व्यापार योग के लिए आज किन सामाने रहने वाले निवेस करेंगे तो फायदे में रहेंगे पैतिक संपत्री मिलने के योग भी बन रहें महला जातकों के आए में विर्धी होगी विद्यार्थी की बातकेद जो आतक मेडिकल के विद्यार्थी हैं उनके लिए आज का समय अच्छा रहेगा सफलता उनको मिलेगी स्वास्त की बातकेत आज आपके सेल में दरद रह सकता है कुल मिलाकर आपका स्वास्ति बढ़िया रहेगा प्रेम समन्द की बातकेत आज जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम आपका बन सकता है और यह आपके प्रेयम समन के लिए अच्छा भी रहेगा आज के इन तलावव भोजन कुछ करते हैं तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रहेगा और आपके लिए आज का लकी निम्मर चार रहेगा बातने सिंहरासी की सिंगरासीम चंद्रमा आज पांचमें अस्थान में विराजी थे जिसके फ्लसुब आज आप घर तथा ओफिस दोनों की जिमेदारियां अच्छे से निवा पाएंगे आपका आत्मिश्वास बरहेगा आज आपका जयातर समय सुपचिंतिकों के साथ बितेगा किसी से कुछ उभार की प्राप्ति आपको हो सकती है कहीं यातरा पे जाने की योग बन सकते हैं किसी पर भी अपनी बाते थोपने की कोशिस ना करें यहां से आपको नुकसान हो सकता है व्यापार और धन की बात करत, आज आपको व्यापार में करी पतीयोंगता का सामना करना पर सकता है, बड़े निवयस करने से भचें, जो आतक नोकरी का काम कर रहे हैं, उन्हें आज का तीन अच्छा उन्ठी रहने वाला हैं, नोकरी में पडिवर्तन की संभावना भी बन सकत कुछ चपद की प्राप्ति आपको हो सकती है, आए में आपकी विर्धी भी होगी, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज करें सामाने रहने वाला है, महनत करें सफलता आपको मिलेगी, स्वास्ति की बात के पेट से समंदित कुछ दिकत का सामना आपको कर आज के पैँखिया है का आज के लिए आज का सुभ रहेगा आज का लाल राग और आपके लिए आजकाना लंब निमेर है ऐक बात को रिंक अर आ中共 कंशिय की च समय ताम हो सकते हैं तो सदूरें तोसखिड रहें आज किकी पर भी अक्राव किस्ति सुधिड होगी बच्चों जो ये मामले में पोजिटिव रहेंगे तो आपको फायदा होगा व्यापार में आज आप किस्ति अच्छी बनी रहेगी विद्यार्थी की वातकर विद्यार्थियों के लिए आज सफलता प्राप्ति के लिए ज़्यादा महत करने के BoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBoBo आज साथमें अस्थान में विराजित है, जिसके लफसुब आज आप अपने कामों में वैस्त रहेंगे, आज आप पर काम का लोड ज्यादा रह सकता है, आज अपने कुरोध पर नियंतर रखें, या कुरोध आपको हानी करा सकती है, विरोजगार जातकों को किसी मित्र के सहय बरते है, निवेस अनहवी लोग के सलाह विचार से ही करें, विद्यार्थी कि बात्के विध्यार्थियों के बन परहाई में कम लगेगा, कुछ विद्यार्थी आज अपने पर नीयंतर रखें, संबंद अच्छे बना के रखें, आज के इन चांदी के बरतन पर में खीर खाएंगे तो आपके लिए आज का सुः रंग सभी परकाल के चमकी ले रंग और आपके लिए आज का लखी निर्मा चार रहेगा वात में विश्ची आज करते हैं तो सोच समझ missionary करें परिवार या भी पैसे से जुरिवी परिसानियां आ सकती है मन में घब रह प्रेयम समन्ध कि बात्कित आज जीवनसाथी के साथ आपका दिन जीवनसाथी से संमान और प्यार आपको मिलेंगा आज किमूँ गएगे तो dancers उबहे आपके लिए आज का सुब्रन लाल रंग और आपके लिए आज का लखी नमर एक रहेगा बात करें धनुआसी की द्नुआसीं चंद्रमा आज नौए अस्थान में विराजित है जिसके प्रसुब आज आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती है और आप इस बढ़ जिम्मेदार का अन्भव करेंगे जो आतक कला के छेत्र से जुरे हुए हैं उनके लिए विदेश यात्रा के योग भी बन रहे हैं वियापार अधन की बात के तो वियापार या नोकरी में आपको फायदा होगा कहीं अगर आपने पैसे अपने निवेश कर रखे तो फायदय आपको वहां स में रोग होने की संभावना बन रही है तो साब्धान रहे हैं आज आपकी मानसिक सांती और रह सकती है किसी परकार की चिंटा रह सकती है प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज की नच्छा रहने वाले हैं जो आतक और विवाहित हैं उनके लिए विवाह के प तहां में विराजित है जिसके फस्व आपकी रहन सहन की स्थिति में शुदार आ सकता है। कुछ समाजी कारे का आउस्ञिक्दाफ हो सकता है। आज आप अपना काम जितनी मिनम्मता से करंगें उतना ही आपको फायदा होगा। वानी पे अपनी इन्यें तन लखें। आ सकती है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज के दिन थकानों आरश से महसूस हो सकता है इन दोनों पर विजय पाने की कोशिस काने सफलता आपको तभी मिलेगी स्वास्त की बातकेद अपने स्वास्त का ध्यान रखें पेट से संबने छोटी मुटी खाएंगे तब परिवार में जराई ज्यागरई का माहौल बन सकता है तो आपस में सामज़ा से बनाई रखें मित्रों का भरपूर सहयोग मिलेगा आज आप अपने मन की बात किसी से शेर ना करें आज हो सकता आपकी गतिविधियों पर कोई और भी नेजर रख रहा हो तो अखायाई करने वाइं के लिए आज के सामाने रहने वाल है व्यापारियों को व्यापार में लाब मिलेगा आपका आर्थिक बजट 10 रह डगुआ सकता है तो अपने खर्चों पर नियंतर रखें आज आपके खर्च जादा हो सकते हैं विद्यार्थी की बात्कित विद्या मन्तों के लिए आज के मिरालदा रहने वाला है जीवन साती से कुछ वाद वाद हो सकते हैं तो आज के थोरा समल कर बोले मदुरूवानी बोले विवादों से तो बिल्कुल बचे हैं आज के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए आज का सुबरंग गुलावी रंग और अपके लिए आज का लखी नमर रहने वाला पांच बातने मीन नसी की मीन नसी चंदमा आज बाराफवे स्थान में विराजीत है जिसके फ्रसुब आज के इन आप अपने केरियर में बदलाव करने का विचार कर सकते हैं आज का बनाया हुआ योजना आपको आने वाज दिन व्यापार और धन की बातकर कहीं पैसे निवेस करते समय आज किन थोड़ी साब्धानी बरतने की जरुरत है तो कहीं निवेस करना हो तो नियोजी धन से ही करें बड़े बुजर्गों की सलाह मसुला करने के बाद ही करें आज किन खर्च आपके बढ़ सकते हैं साथी जम्मा किये पैसों में कम ही आ सकती है लेकिन आई के सरोतों में बढ़तरी संभव हुए आज विध्यार्थी की बातकर विध्यार्थियों के लिए आज करने अच्छा रहने वाला है विध्यार्थी करने बीतेवे समय जितना महनत किया होंगे उनका फ्खल उनको मिलेगा हूं स्व लेकिन बाद में सब कुस सामानने भी हो जाएगा आज किम चावल खाएंगे तो आपके लिए आपके लिए सुख राल दर्म और आपके लिए आज का लखी निंबर एक रहेगा तुम दूल ये था आजके बारा रासी का रासी भल अब जानेते हैं आज का सुब समय, आज का सुब समय यानि की गुलिकाल रहने वाला है, दिन के 12 बच कर 20 मियान्ज लेकर दो बच कर 4 मियर तक. इस समय में कोई भी नया कारी आर्म करेंगे तो उसमें आपको सबल दात लगेगी. आज का असुब समय यानि की राहु काल रहने वाला है दिन के 3 बच कर 48 मेर्स लेकर 5 बच कर 33 मेर्ट तक यहाँ पर जो भी कारी आप करेंगे उसमें आपको और सफलता हाथ लग सकती है दिशासुलाग उत्तर दिशाम रहने वाला है उत्तर दिशाम में किसी भी खास परियोज जय मता दिए